तो गाइज अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हाँ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। हम ऐसी मजेदार वीडियोस लाते रहेंगे। गाइज मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। भाई ने हेलमेट तो पहना था ना। Hello guys, welcome to my channel. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो गाइज आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं GTA 5 mod remove इस टूल के बारे में। तो गाइज इस टूल की हेल्प से आप आपके GTA 5 के फोल्डर में आपने जो भी mods फोल्डर्स को और mods फाइल्स को इंस्टॉल किया उनको आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो देखिए इस तरीके से आपके जो फोल्डर्स है और आपकी फाइल्स है वो आइडेंटिफाई होती है इस मॉड रिमूवल टूल के हेल्प से। तो उन फाइल्स का आप यहाँ से देखिए बैकअप भी ले सकते हो। एक व्हाइट लिस्ट फोल्डर क्रिएट होता है, उस व्हाइट लिस्ट फोल्डर में आप उन सारे फोल्डर्स और फाइल्स का आप बैकअप भी ले सकते हो या फिर उन फाइल्स को आप डिलीट भी कर सकते हो। तो अगर आपको परेशानी हो रही है कि आपने कौन सी मॉड फाइल को इंस्टॉल किया आपके GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में, आपको उस फाइल को ढूंढने में आपको प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, तो गाइज आप इस टूल को इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइज ये मॉड रिमूव टूल आपको बताएगा कि आपने आपके GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में कौन से mods के फोल्डर्स और mods की फाइल को इंस्टॉल किया है, तो आप उन फाइल्स को डिलीट कर सकते हो और आपकी गेम अनमॉडेड हो जाएगी। तो गाइज बहुत ही बेहतरीन टूल है, तो आप इसे ज़रूर इंस्टॉल कर लेना अगर आपने GTA 5 की गेम में mods इंस्टॉल किए और आप चाहते हो कि आपके GTA 5 की गेम को अनमॉडेड करे, सारे mods डिलीट करके उस गेम को आप क्लीन करें, तो आप ये मॉड रिमूवल टूल को इंस्टॉल कर सकते हो। तो गाइज देखिए इस तरीके का आपको इंटरफेस मिल जाएगा, तो काफ़ी बेहतरीन टूल है। तो गाइज अगर ये टूल की बात करें तो ये टूल आपके Rockstar Launcher, आपके Steam वर्जन, आपके Epic गेम वर्जन और आपके पायरेटेड वर्जन पर भी ये Support करता है। तो इसे मैंने पायरेटेड वर्जन पर भी मैंने टेस्ट किया तो उस पर भी ये काम कर रहा है। तो गाइज तो ये सारे वर्जन्स पर ये Support कर रहा है। तो अगर आपके पास Rockstar Launcher का वर्जन हो या फिर Steam या Epic या फिर पायरेटेड, तो ये सब पे बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। तो गाइज ये मॉड रिमूव टूल इंस्टॉल करने के पहले मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा, अगर आप GTA 5 में मॉडिंग करना चाहते हो तो आप एक बेसिक सेटअप कर लेना। आप आपकी ओरिजिनल फाइल्स में मॉड को इंस्टॉल ना करें, ताकि अगर आपको उन mods को रिमूव करना है तो आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसीलिए आप एक mods का बेसिक सेटअप कर लेना। तो मैं आपको मॉड का बेसिक सेटअप कैसा होता है मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए इस तरीके का मॉड का बेसिक सेटअप होता है। तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, तो वीडियो का नाम है how to install Fortuner mod video. तो उस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया कि आपको Open IV कैसे इंस्टॉल करना है, तो latest script hook V, latest script hook V dot net, एक mods का फोल्डर क्रिएट करना है। उसके बाद में आपको एक स्क्रिप्ट्स का फोल्डर क्रिएट करना है, उसमें इंस्टॉल करना है आपको नेटिव यूआई और एक मेन्यू ट्रेनर इंस्टॉल करना है। तो गाइज ये मॉड इंस्टॉलेशन बेस सेटअप के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है। तो अगर अभी तक आपने GTA 5 में मॉडिंग नहीं की है तो आप ये गाइज एक बेस सेटअप क्रिएट कर लेना, और अगर आप ये बेस सेटअप क्रिएट करोगे तो हम तो आपको ये mods को डिलीट करने में बहुत आसानी हो जाएगी। तो अगर आप मॉड रिमूव टूल यूज कर रहे हो और आपने ये एक बेस सेटअप क्रिएट किया है इस तरीके का, तो आपको मॉड इंस्टॉल करने में कोई भी प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आएगी। तो आप इजी वे से आप उन mods को डिलीट कर सकते हो। तो गाइज देखिए हम जो भी चेंजेस करते हैं वो हम mods के फोल्डर में करते हैं, ताकि हमारी जो गेम्स की मेन फाइल है वो सेफ रहेगी। तो अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप mods के फोल्डर को डिलीट कीजिए, आपका प्रॉब्लम हो जाएगा सॉल्व, आपका गेम अनमॉडेड हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो मॉड फोल्डर है वो mods को वर्क करने के लिए D input eight dot D L L file बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो मैं आपको वो फाइल भी बता देता हूँ। तो गाइज आप देख सकते हो ये मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी है। तो इस तरीके का मैंने इसमें सेटअप किया, देखिए mods का फोल्डर क्रिएट किया मैंने। तो यहाँ पर अपडेट फोल्डर है, तो हम जो भी चेंजेस करते हैं वो अपडेट फोल्डर में करते हैं। तो अगर मुझे कोई भी प्रॉब्लम आता है mods में तो मैं ये mods फोल्डर को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। तो देखिए ये डिलीट हो जाएगा यहाँ से। और देखिए यहाँ पे स्क्रिप्ट्स का फोल्डर हमारा, तो सारी स्क्रिप्ट्स फाइल इस फोल्डर में रहती है। तो इस तरीके से हमने एक मैनेजमेंट किया है यहाँ पर। तो अगर आपको डिलीट करना है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि हमने यहाँ पे वेल ऑर्गेनाइज वे से उन्हें इंस्टॉल किया है। और देखिए मेन डायरेक्टरी में यहाँ पे भी कुछ फाइल्स हमने इंस्टॉल की है यहाँ पर mods की। तो यहाँ पर इन फाइल्स को आइडेंटिफाई करने में हमें प्रॉब्लम होता है। तो अगर हमें वो डिलीट करना है तो हमें पता है यहाँ पे देखिए हमने script hook V, script hook V dot net install किया है। तो इन फाइल्स को ये mod remove tool अच्छे से आइडेंटिफाई कर लेता है और उन फाइल्स को आप डिलीट कर सकते हो इजीली। उन फाइल्स को सर्च करने का जो भी बर्डन है वो यहाँ पे कम हो जाएगा, तो आप इजी वे से उन फाइल्स को लोकेट कर सकते हो। इसीलिए मैं कहता हूँ आपको एक mods का बेस सेटअप क्रिएट कर लेना। तो उसके लिए आप मेरा how to install Fortuner mod ये वीडियो देख लेना। तो ये मेरा पायरेटेड वर्जन में आपको मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये पायरेटेड वर्जन में भी Support करता है और बाकी पेड वर्जन पर भी Support करता है। पहले मैं आपको पायरेटेड वर्जन में बता रहा हूँ, तो इन फाइल्स को हम कैसे बैकअप ले सकते हैं वो भी मैं बताऊंगा। फिर आपको मैं मेरे पेड वर्जन पर ये कैसे वर्क करता है वो भी बताऊंगा, ताकि आपको आसान हो जाएगा ये सारी चीज़ें समझने में। तो गाइज अगर अभी तक आपने बेस्ट सेटअप क्रिएट नहीं किया तो ये आप मेरा how to install Fortuner mod video देख लेना। देखिए उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया कि आपको Open IV कैसे इंस्टॉल करना है, native U I, script hook V, script hook V dot net, menu trainer, तो इन सारी स्टेप्स को यहाँ पर मैंने डिटेल में कवर किया। तो, तो अगर अभी तक आपने mods का एक बेस्ट सेटअप क्रिएट नहीं किया तो गाइज आप ये मेरा वीडियो देख लेना और एक बेस्ट सेटअप क्रिएट कर लेना। और अगर ये बेस सेटअप क्रिएट होने के बाद आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है mods में तो देखिए आपके पास mod remove tool होगा तो उन फाइल्स को आप डिलीट भी कर सकते हो। और जैसे कि मैंने आपको कहा था गाइज ये D input eight dot D L L बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है। तो अगर आप GTA online खेलना चाहते हो और इन सारे mods को डिसेबल करना चाहते हो तो गाइज आप इस D input eight dot D L L file को यहाँ से मूव ऑन कर देना, या फिर इस फाइल को आप डिलीट कर देना, या फिर इस फाइल का बैकअप लेके आप इसे डेस्कटॉप पे सेव कर देना, तो आपके कोई भी mods यहाँ पे वर्क नहीं करेंगे, आप GTA online भी खेल सकते हो। तो इस तरीके की ये D input eight dot D L बहुत फाइल इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारी Script Hook को रन करने के लिए ये फाइल यूज़ होती है। तो अगर आपकी स्क्रिप्ट ही नहीं चलेगी तो आपके गेम में mods वर्क नहीं करेंगे, इसीलिए सारे स्क्रिप्ट्स को वर्क करने के लिए D input eight dot D L file important है। तो अगर इस फाइल को आप डिलीट करते हो या फिर आप इसे डेस्कटॉप पे मूव करते हो तो आपके mods वर्क नहीं करेंगे और आप GTA online खेल सकते हो। तो आपका गेम अनमॉडेड गेम की तरह ही वर्क करता है, लेकिन आपकी सारी फाइल्स यहाँ पे प्रेजेंट रहेगी। ओनली आपकी जो Script Hook को चलाने के लिए D input dot E L file है वो फाइल कहीं और सेव रहेगी। तो गाइज देखिए इस पर मैंने एक अलग वीडियो बनाई है कि आपको अगर GTA online खेलना है तो आप कैसे इसका बैकअप ले सकते हो उस पर। तो अगर आप वो टॉपिक भी चेक करना चाहते हो तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो लिंक भी आप चेक कर सकते हो। तो गाइज चलिए बढ़ते हैं इंस्टॉलेशन स्टेप्स की तरफ। तो गाइज ये हमारा mod remove tool. तो गाइज चलिए जानते हैं हमारे mod remove tool के बारे में। तो ये टूल आपका Rockstar launcher, Steam version, Epic game version और पायरेटेड वर्जन, ये सभी वर्जन पर Support करता है। तो ये एक नॉर्मल डॉट ई फाइल है, उसे रन करके आपको आपके गेम के फोल्डर को लोकेट करना है। तो उस लोकेशन के आपके GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में जो भी mods फोल्डर और फाइल्स होंगी उन फाइल्स को और उन फोल्डर्स को ये मॉड आइडेंटिफाई करता है और उन्हें आप डिलीट भी कर सकते हो या फिर उन फाइल्स का बैकअप भी ले सकते हो। तो गाइज ये रहे हमारे इंस्टॉलेशन के स्टेप्स यहाँ पर। तो देखिए ये मेरे GTA 5 के गेम वर्जन, तो पहला है मेरा पायरेटेड वर्जन और सेकंड है मेरा पेड वर्जन। तो गाइज मैंने इस टूल को इन दोनों भी वर्जन पर टेस्ट किया और ये बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। तो चलिए बढ़ते हैं रिक्वायरमेंट्स की तरफ। तो रिक्वायरमेंट्स में आप Step 1 में आपको इंस्टॉल करना है Microsoft .NET Framework 4.5। तो ये हमारा .NET Microsoft framework लगने वाला है इस टूल को रन करने के लिए। तो ये .NET Framework 4.5 आपको जरूरी है इस टूल को वर्क करने के लिए। तो Step 1 में हम उस .NET Framework को करने वाले हैं इंस्टॉल। उसके बाद में Step 2 में हम इस GTA 5 mod remove tool को करने वाले हैं इंस्टॉल। तो गाइज बेस सेटअप के लिए आपको मेरा how to install Fortuner mod video देखना है और अगर आप ये बेस सेटअप अच्छे से करोगे तो आपके आप mods को बिल्कुल सही तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकते हो और उसे डिलीट करने में भी आपको आसान होगा। तो इस टूल के हेल्प से आप आसानी से उन सारी फाइल्स को या फोल्डर्स को डिलीट कर सकते हो। तो गाइज ये हमारा .NET Framework 4.5, तो हम इसे कर लेंगे डाउनलोड यहाँ पर। तो देखिए ये हो जाएगा डाउनलोड यहाँ पर। और ये हमारा GTA 5 mod remove tool जो कि हमारे सारे वर्जन्स को यहाँ पर Support करता है। तो देखिए ये हमारा जून 12 2020 का लेटेस्ट वर्जन है। तो मैं इसे कर लूँगा डाउनलोड यहाँ पर। तो हमारा ये मॉड टूल भी हो चुका है डाउनलोड। तो गाइज यहाँ पे हमारे सारे फाइल्स हो चुकी है डाउनलोड। तो बढ़ते हैं इंस्टॉलेशन स्टेप्स की तरफ। तो गाइज आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में ओपन है हमारे टूल्स जो कि हमने डाउनलोड किया, राइट साइड में ओपन है मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी। तो ये हमारी मेन डायरेक्टरी है जहाँ पर हमने mods की फाइल्स को यहाँ पे इंस्टॉल किया है। तो यहाँ पर देखिए हमने सारी mods की फाइल यहाँ पे प्रेजेंट है हमारे GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Step 1। तो गाइज Step 1 में हमें इंस्टॉल करना है Microsoft .NET Framework 4.5। तो गाइज ये फ्रेमवर्क मेरे पास पहले से अवेलेबल है, तो अगर आपके पास ये पहले से अवेलेबल नहीं होगा तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। तो ये हमारा .NET Framework 4.5, तो इस पर मैं क्लिक करूंगा और येस करूंगा। तो ये फ्रेमवर्क को आप कोई भी फोल्डर में इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पर देखिए मैं सी ड्राइव में इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो देखिए आप मुझे यहाँ पर एरर आ रहा है क्योंकि सेम और higher version of .NET Framework 4.5 has been already installed on this computer। तो ये मेरे पास पहले से अवेलेबल है इसलिए मैं इंस्टॉल नहीं कर रहा हूँ। तो अगर आपके पास ये पहले से अवेलेबल नहीं होगा तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। तो गाइस चलिए बढ़ते हैं Step 2 में, और ये हमारा है GTA 5 mod remove tool dot E X E file। तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और देखिए आप इस पर क्लिक करते ही आपको ये लोकेशन आइडेंटिफाई करना है। तो जहाँ पर आपका GTA 5 का गेम स्टोर है उस लोकेशन को आपको आइडेंटिफाई करना है। तो देखिए मैं ओके कर दूंगा। तो देखिए जैसे ही हमने ओके कर दिया, यहाँ पर देखिए ये मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी। तो इस लिंक को मैंने आइडेंटिफाई किया है तो इस GTA 5 mod remove tool में। तो देखिए अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आप पाथ देख सकते हो D games Grand Theft Auto 5, तो D games Grand Theft Auto 5। तो देखिए सिलेक्ट न्यू पाथ, तो देखिए हमारा ये पाथ आ गया है यहाँ पर। तो इस पाथ को मैंने लोकेट किया है। तो देखिए यहाँ पर मुझे ये टूल बता रहा है कि मैंने कौन सी कौन सी mods के फोल्डर को और फाइल्स को इंस्टॉल किया है। तो आप देख सकते हो जो ग्रीन कलर में वो हमारे सारे फोल्डर्स हैं। तो देखिए ई एन बी सीरीज़ यहाँ पर, Menu stuff, mods, scripts, language switcher और हमारा रेड लिस्ट। तो ये सारे फोल्डर्स हैं वो मेरे mods के फोल्डर है। तो उन फोल्डर्स को मैं यहाँ से डिलीट कर सकता हूँ। और देखिए ये हमारी सारी फाइल्स है जो कि हमने मॉड इंस्टॉलेशन के लिए इंस्टॉल की है। तो ये सारी फाइल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में। तो गाइज ये है मेरा पायरेटेड वर्जन। तो ये पायरेटेड वर्जन पे भी वर्क कर रहा है और आपके जो भी पेड वर्जन हो गए उस पर भी ये वर्क करता है। तो आपका Rockstar Launcher का वर्जन हो, Steam का हो या फिर Epic गेम का वर्जन है, तो ये सारे पे वर्क करेगा। तो गाइज यहाँ पे देखिए, यहाँ पे शो वाइट लिस्ट फोल्डर है इफ एग्जिस्ट. तो देखिए एक वाइट लिस्ट फोल्डर बन जाता है आपका। तो यहाँ पे देखिए मेरे गेम्स में यहाँ पर एक GTA 5 mod remove tool white list एक फोल्डर बन गया है। तो इस फोल्डर में ये सारी फाइल्स का मैं बैकअप ले सकता हूँ। तो अगर आप इन फाइल्स को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो और इनका बैकअप लेना चाहते हो तो देखिए तो ये वाइट लिस्ट फोल्डर है, उसमें आप इन फाइल्स का बैकअप ले सकते हो। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है copy all files slash folders to white list folder. तो देखिए मैं सारी फाइल्स को यहाँ पे कॉपी पेस्ट करने वाला हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे सिलेक्ट भी कर सकता हूँ फाइल्स। तो देखिए अगर मैं चाहे तो मैं इन फाइल्स को यहाँ पे देखिए मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ। कोई भी फाइल, जिस फाइल का आपको बैकअप लेना है उन फाइल्स को आपको सिलेक्ट करना है और copy all files folder to white list पे क्लिक करना है। तो देखिए यहाँ पर ये फाइल्स यहाँ पे कॉपी पेस्ट हो रही है। तो चलिए हम वाइट लिस्ट फोल्डर को यहाँ पे ओपन करूँ तो इस फोल्डर के बाहर ही आपका वो फोल्डर बन जाएगा। अगर आपको उस फोल्डर को डायरेक्टली लोकेट करना है तो आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है और वहाँ से शो वाइट लिस्ट फोल्डर करना है। तो देखिए इस फोल्डर में सारी फाइल्स कॉपी पेस्ट हो रही है। देखिए ई एन बी सीरीज़ की फाइल्स आ गई है। तो इनका ये बैकअप यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। तो देखिए ये पूरी तरीके से बैकअप आ रहा है उनका। तो जिस तरीके से इन फाइल्स का यहाँ पे बैकअप बन रहा है हमारे हमारे GTA 5 mod remove tool white list folder में, तो हमारी जो GTA 5 की मेन डायरेक्टरी है वहाँ से ये वो फाइल्स रिमूव हो रही है। तो ये सारी फाइल्स हमारे GTA 5 की मेन डायरेक्टरी से डिलीट होकर यहाँ पर कॉपी हो रही है। तो यहाँ पर हमारा एक बैकअप रेडी हो रहा है। तो देखिए यहाँ पर मैंने मेरे GTA 5 की मेन डायरेक्टरी भी ओपन की है। तो यहाँ से देखिए हमारे ये सारे फोल्डर्स डिलीट हो जाएंगे और ये सारे फोल्डर्स की कॉपी इस फोल्डर में आ जाएगी। तो देखिए आप देख सकते हैं ई एन बी सीरीज़ यहाँ से डिलीट हो चुका है और यहाँ पे उसकी कॉपी बन गई है हमारे वाइट लिस्ट फोल्डर में। तो ये सारी फाइल्स एक एक करके डिलीट हो जाएगी हमारे GTA 5 के मेन डायरेक्टरी से और आपका गेम अनमॉडेड हो जाएगा। अगर आप चाहते हो तो आप सारी जो भी मॉडेड फाइल्स और फोल्डर्स है उनको आप मूव कर सकते हैं आपके वाइट लिस्ट फोल्डर में, या फिर आप उनको परमानेंटली डिलीट भी कर सकते हैं। तो देखिए ये सारी फाइल्स यहाँ पे आ गई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो गाइज आप देख सकते हैं GTA 5 की मेरी जो भी फाइल्स थी वो आ गई है यहाँ पर। तो देख सकते हैं आप जो भी फोल्डर्स हमने यहाँ से वाइट लिस्ट में मूव कर दिए थे वो सारे फोल्डर्स हमारे वाइट लिस्ट फोल्डर में आ गए, उनका बैकअप बन गया यहाँ पर। और हमारी जो GTA 5 की मेन डायरेक्टरी है वहाँ से वो डिलीट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आपका गेम अनमॉडेड हो जाता है। तो अगर आप GTA 5 mod remove tool white list folder को लोकेट करना चाहते हो आपको सेटिंग्स में जाना है और यहाँ से देखिए शो वाइट लिस्ट फोल्डर पे क्लिक करना है, तो वो फोल्डर आ जाएगा आपके लिए यहाँ पर। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे शो वाइट लिस्ट पे क्लिक करोगे तो ये देखिए ये सारी फाइल्स यहाँ पे शो वाइट लिस्ट फोल्डर में कॉपीड है।
तो देखिए, तो इन फाइल्स को आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो। तो देखिए copy selected item to G T A five, तो इन फाइल्स को आप कॉपी भी कर सकते हो। तो अगर मैं चाहता हूँ कि ई एन बी सीरीज़ हमारे G T A five folder में आए अगेन, तो मैं उस E N B series folder पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे copy selected item to G T A five कर दूंगा। तो देखिए ई एन बी सीरीज़ हमारे GTA 5 folder में आ गई है। तो E N B series folder का यहाँ पे बैकअप भी प्रेजेंट है और ई एन बी सीरीज़ को हमने यहाँ पे GTA 5 की मेन डायरेक्टरी पे कॉपी भी कर दिया है। तो गाइज अगर आप चाहते हो कि ये सारी फाइल्स डिलीट हो जाए हमारे वाइट लिस्ट फोल्डर से, तो देखिए इन फाइल्स को आप सिलेक्ट कर सकते हो यहाँ से और यहाँ से डिलीट कर सकते हो, डिलीट फोल्डर। तो ये फोल्डर डिलीट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ से आप उन फोल्डर्स को डिलीट कर सकते हो। देखिए तो ये सारी फाइल्स डिलीट हो जाएगी। तो अगर आप चाहते हो कि इन सारी फाइल्स को आपको GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में मूव करना है, तो देखिए आपको copy all files to GTA 5 folder पे क्लिक करना है। तो ये सारी फाइल्स कॉपी हो जाएगी। देखिए ये सारी फाइल्स आ गई हमारे GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में अगेन। तो देखिए इस तरीके से ये टूल काम करता है। तो बहुत ही बेहतरीन टूल है गाइस। देखिए इस टूल को मैंने पायरेटेड वर्जन पे यूज़ किया था और ये बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। तो अभी मैं इस टूल को मेरे Epic गेम वर्जन पे यूज़ करने वाला हूँ और देखेंगे वो हमारे Epic गेम वर्जन पे कैसे वर्क करता है। तो गाइस आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में ओपन है हमारा GTA 5 remove tool और राइट साइड में ओपन है मेरी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी जो कि हमारे Epic गेम वर्जन की। तो देखिए ये हमारा मॉड टूल है, तो इस पर मैं क्लिक करूंगा। तो अभी जो हमारा Epic गेम वर्जन जिस लोकेशन पर स्टोर है उस लोकेशन को यहाँ पर मैं लिंक करने वाला हूँ इस सॉफ्टवेयर के थ्रू। तो यहाँ पर देखिए मैं पाथ सेट करने वाला हूँ जहाँ पर मेरे GTA 5 Epic game version store है, तो उस लोकेशन को यहाँ पर मैं लोकेट करने वाला हूँ। तो देखिए मैं जाऊँगा सेटिंग्स में, यहाँ पर देखिए पाथ है तो सिलेक्ट न्यू पाथ करूंगा मैं। तो देखिए इस लोकेशन पर मेरा Epic गेम वर्जन स्टोर है, तो उस लोकेशन में जाऊंगा मैं, ओके कर दूंगा। तो देखिए ये सारी फाइल्स आ गए। तो ये सारी mods फाइल्स को मैं, ये मेरा टूल शो कर रहा है कि आपने इस Epic गेम वर्जन पे इन mods फोल्डर को इंस्टॉल किया है और इन सारी फाइल्स को यहाँ पे इंस्टॉल किया है। और देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है delete all files and folders from GTA 5 folder. तो देखिए अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो सारे mods यहाँ पे क्लियर हो जाएगी और हमारा गेम अनमॉडेड हो जाएगा। और फिर हम टेस्ट करके देखेंगे कि हम GTA online खेल सकते हैं कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास D input eight dot D L L file हमारी प्रेजेंट है हमारी GTA 5 की मेन डायरेक्टरी में। तो ये है वो फाइल। तो देखिए आप इसमें भी वो फाइल को लोकेट कर सकते हो। तो अगर हमारे पास ये फाइल प्रेजेंट है तो हमारा गेम ऑनलाइन नहीं चलेगा क्योंकि हमने मॉड इंस्टॉल किए हैं। देखिए ये हमारी फाइल है D input dot D L, तो हमारा गेम है वो मॉडेड गेम है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा delete all files and folders from GTA 5 folder, तो देखिए येस करूँगा तो देखिए सारे फोल्डर्स यहाँ पे हो गए डिलीट। तो मेरा गेम अनमॉडेड हो चुका है यहाँ पे देखिए। और देखिए हमारा ये गेम अनमॉडेड हो चुका है, हमारी सारी फाइल्स यहाँ पे क्लीन अप हो गई है। तो अभी मैं GTA online play करके देखने वाला हूँ कि हमारा गेम प्ले होता है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर हमने सारी फाइल्स को डिलीट कर दिया हमारी mods फाइल्स को। तो चलिए, तो यहाँ पर मैंने विदाउट बैकअप लिए मैंने उन सारी फाइल्स को डिलीट कर दिया। तो अगर आपको परमानेंटली डिलीट करना है, अगर आपको टेम्परेरीली डिलीट करना है तो आप उनका बैकअप ले सकते हो आपके वाइट लिस्ट फोल्डर में। तो यहाँ पर देखिए हमारा GTA games यहाँ पे लॉन्च हो चुका है। तो यहाँ पर हम GTA online खेलने वाले हैं।
तो गाइज़ अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो मेरे वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हम ऐसी मज़ेदार वीडियोस लाते रहेंगे। तो देखिए हमारा ये GTA 5 launcher है। तो यहाँ पर देखिए ये स्टोरी मोड होता है और ये ऑनलाइन मोड होता है। तो मैं ऑनलाइन मोड पे यहाँ पे क्लिक करने वाला हूँ ताकि हम GTA ऑनलाइन खेल सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हमारा GTA ऑनलाइन हो चुका है स्टार्ट। ये हमारा है प्लेयर, तो हमारा बढ़िया सा प्लेयर देखिए। तो गाइज़ हमारा गेम यहाँ पे अनमॉडेड हो चुका है और हम यहाँ पे GTA ऑनलाइन भी खेल सकते हैं। तो देखिए गाइज़ ये बेहतरीन टूल है। तो इस टूल से आपने आपके GTA 5 के मेन डायरेक्टरी में आपने कौन से mods के फोल्डर्स और फाइल्स को इंस्टॉल किया वो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। उन फाइल्स का आप बैकअप ले सकते हो या फिर आप उन फाइल्स को परमानेंटली डिलीट भी कर सकते हो और आपके गेम को आप अनमॉडेड कर सकते हो। तो गाइज बहुत ही बेहतरीन और यूजफुल टूल है। तो गाइज अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को आप लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और हाँ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। हम ऐसी मजेदार वीडियोस लाते रहेंगे। गाइज मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। भाई ने हेलमेट तो पहना था ना?